अब हम देखेंगे कि PyTorch जो हमारी लाइब्रेरी है, जो मैंने आपको पहले बताया था स्टार्ट के अंदर ही कि अगर आपको टेंसरफ्लो चलाने आती है तो PyTorch can also help you in a nice way. PyTorch को यूज करते हुए हम इंस्टॉल भी करेंगे, बाय द वे जारी बात है इंस्टॉल करने का तरीका वही है, पिप इंस्टॉल के साथ आप कर सकते हैं, अनटिल अनलेस आपके पास, अ, जो है वो, अ, दूसरी ऐप ना हो। फॉर एग्जांपल, अ, अगर आपके पास मैकबुक है तो PyTorch को इंस्टॉल करना मुश्किल है, अदरवाइज इट्स ईजियर। तो हम PyTorch पे काम करते हैं और एक छोटा सा एनालिसिस करके देखते हैं कि किस तरीके से PyTorch हमें हेल्प करती है। अब मैं अपनी स्क्रीन जो है आपके सामने शेयर करता हूँ and then we can talk about this. Just a minute. ये स्क्रीन जी आपके सामने शेयर हो रही है मेरी, होपफुली आप देख सकते हैं स्क्रीन को। ओके, यहाँ पे मैं एक ऐप बनाता हूँ, सॉरी ऐप कह रहा हूँ, मैं यहाँ पे अपनी एक नई फाइल बनाता हूँ। इसको मैं कहता हूँ fifty one underscore PyTorch dot I P Y N B, just to have an idea, I P I Y N B. यहाँ पे अब हमने PyTorch को यूटिलाइज करना है। मेरे पास ऑलरेडी एनवायरनमेंट बना हुआ है PyTorch का, torch GPU के नाम से मैंने इंस्टॉल की है क्योंकि मैकबुक के अंदर डिफरेंट वे में इंस्टॉल होती है। अदरवाइज अगर आपने खुद से इंस्टॉल करनी है तो आई वुड हाईली रिकमेंड कि आप इसकी वेबसाइट पे जाके वहां से इसके इंस्टॉलेशन प्रोसीजर देख सकते हैं, which will look like something like, let me show you. ये PyTorch की वेबसाइट है, इस पे आप ऊपर जब आप जाते हैं तो यहाँ पे जाके आप इसके ट्यूटोरियल्स और बाकी चीज़ों में जाके गिटहब पे जाके या बाकी जो भी इसकी इंस्टॉलेशन के तरीके वो देख सकते हैं। Otherwise you can also ask ChatGPT कि इसको इंस्टॉल कैसे करना है and so on and so forth. Other, otherwise आप, आपको पता है कि यहाँ पे आने के बाद आपके पास ये सारे मेथड हैं। अब जो कंप्यूटर विजन की लाइब्रेरीज या टेंसरफ्लो या दूसरी लाइब्रेरीज हैं, इनको इंस्टॉल करना अक्सर औकात मुश्किल इस वजह से होता है because some of the times you have GPU in your PC और वो जीपीयू का एक्टिव होना ज़रूरी है to, uh, get the more potential from your PC. Otherwise जब आप रन करते हैं सीपीयू की बेस पे तो सीपीयू ज़्यादा पावर लेता है और वो टाइम ज़्यादा लगाता है। जीपीयू जो है एन एक्सटर्नल आपके पास एक मेमोरी या रैम या प्रोसेसिंग पावर समझ सकते हैं जिसकी बेस पे वो यूज होता है। और एनवीडिया का अक्सर औकात आपके पास जीपीयू होता है, एनवीडिया कूडा इसको बोलते हैं या क्यूडा बोलते हैं अक्सर लोग, आप इसको एक्टिवेट करते हैं। तो इस वजह से अक्सर औकात इंस्टॉलेशन में लोगों को प्रॉब्लम आती है, बट इट्स ऑलवेज बेटर अगर आप इनकी डिपेंडेंसीज की बेस पे से इंस्टॉल करें। मतलब ये जो चीज़ें बताई गई होती हैं कि सबसे पहले आपने इंस्टॉल करना है एमकेएल, फिर आप इंस्टॉल करें कोंडा फोर्ट से ये वाली library, and then you install like this. So you have to install based on your system. अगर आप गिटहब पे जाएं तो यहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। मेरे पास मैकबुक है, मैंने ऑलरेडी इसे इंस्टॉल किया हुआ है, तो इस वजह से आपको अपने पीसी के हिसाब से इसे खुद से इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉलेशन के बाद अब ज़ाहिर बात है, आ, हमें बेसिक कोडिंग की तरफ जाना है कि PyTorch किस तरीके से एक कोडिंग करती है और PyTorch की कौन-कौन सी कैपेबिलिटीज़ हैं। मैं अक्सर औकात आजकल जो मेरा वर्क फ्लो है बेसिकली वो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से मैं, अ, कोडिंग जो है वो अपना, अ, एक वर्क फ्लो में लेके आता हूँ। मैं यहाँ पे चैट में जाता हूँ डायरेक्टली, यहाँ पे लिखता हूँ for example make a simple project with PyTorch. Let's see, make a simple project. अक्सर औकात ये गिटहब कोपायलट नाइटली जो है ना ये मसला कर देता है, बीच में जाके ना अटक जाता है। अगर ज-, या again it's happening again. So हम सिंपली क्या कर सकते हैं, इसका एक और तरीका है कि आप जीपीटी प्रॉम्प्ट में जाके भी इसको कर सकते हैं, अदरवाइज वी कैन से ओके। सबसे पहली चीज जस्ट अ मिनट, यस, अच्छा सबसे पहली चीज ये <coughs> ये मेरे पास वी एस कोड ही है, वी एस कोड इनसाइडर नहीं है, ये वी एस कोड ही है। तो सबसे पहली चीज ये है कि मैं इसको बाकायदा torch mamba E N V list इसके अंदर जाके माम्बा ई एन वी लिस्ट, यहाँ से मैं अपनी लिस्ट चेक करता हूँ कि मेरे पास कौन-कौन से एनवायरनमेंट है, और मुझे पता है कि मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल किया हुआ है torch जीपीयू में, तो मैं इसको एक्टिवेट कर लेता हूँ, mamba activate torch dash GPU, क्योंकि ये मैंने इसमें इंस्टॉल किया है तो इट्स माई प्रेफरेंस कि मैं इसको एक्टिवेट कर लूँ। रीजन बिहाइंड दैट, अब मैं कोई चीज़ इंस्टॉल करनी होगी ना इसके अंदर तो ये टर्मिनल मेरे पास ओपन है, I can install those things here. लेकिन यहाँ पे अब हमने कर्नल साहब वो वाले चेक करने हैं जहां पे ये जीपीयू इंस्टॉल है, ठीक है। जीपीयू torch और ये जितनी भी लाइब्रेरीज हैं torch से रिलेटेड वो सारी की सारी इंस्टॉल है मेरे पास। इसको इंश्योर करने के लिए सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, हम चेक करते हैं कि क्या हमारे पास जीपीयू काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। उसके लिए हम करते हैं इंपोर्ट torch. PyTorch को torch के तौर पे आप इंपोर्ट करते हैं। PyTorch इसका नाम है कि पाइथन के अंदर आप इसे यूटिलाइज कर रहे हैं, इस वजह से इंपोर्ट torch मैंने लिखा, मैं इसको रन करता हूँ and it should be running fine. अगर कोई एरर होगी तो यहीं पे आ जाएगी, इट्स रनिंग फाइन। फिर एक और लाइब्रेरी है जिसका नाम है इंपोर्ट मैथ। मैं सिंपल मैथ की लाइब्रेरी को यूज करते हुए उसे चेक करूंगा कि if everything is working fine और नॉट।
Now it's working fine. अब हमने इंश्योर करना है कि हमारे पास जो लेटेस्ट मैक मैक ओएस का वर्जन है, क्या उसका जीपीयू चल रहा है कि नहीं चल रहा। अगर आपके पास आपका क्यूडा का फंक्शन है तो आप उसको चेक कर सकते हैं। कैसे चेक करना है मैं आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ पे लिखते हैं torch, क्योंकि आपने ये इंपोर्ट किया है। यहाँ पे आप क्यूडा लिखेंगे अगर आपका विंडो का पीसी है इंस्टॉलेशन के बाद। मैं यहाँ पे लिखता हूँ बैकएंड डॉट एम पी एस, क्योंकि मेरे पास मैक का पीसी है, तो I will write this is underscore available and let's see. अब अगर ये मेरे पास अवेलेबल होगा तो ये ट्रू हो जाएगा, इसका मतलब मेरा सिस्टम का जीपीयू एक्टिवेटेड है, ठीक है। और इसी तरीके से अगर हमारे पास यहाँ पे इज अवेलेबल के साथ मैं यहीं पे इसको इज बिल्ट लिखता हूँ तो ये भी मुझे बताएगा कि मेरे पास जीपीयू है कि नहीं। तो मैं पीछे दोनों के प्रिंट लगा देता हूँ ताकि मेरे पास जीपीयू एक्टिवेशन की ऑप्शन जो है वो सेव हो जाए। इसकी रीज़न ये है कि हमने अपने पीसी की पावर का अंदाज़ा लगाना होता है कि हमारे पास पीसी कितना हैवी है। तो दोनों ट्रू है मेरे पास। Now everything is working fine. आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि अभी आप PyTorch को इन विंडोज, आपके पास मोस्टली विंडोज होंगे, मैं आपको एक ब्लॉग भेज रहा हूँ अभी मीडियम के ऊपर है, आप उसको देखते हुए प्लीज इसे अभी इंस्टॉल कर लें ताकि हम इस पे फिर आगे काम स्टार्ट करें साथ साथ। अब अपना टाइम लें, मैं लिंक जो है यहाँ पे भी पेस्ट कर देता हूँ ब्लॉग का। ये है ब्लॉग का नाम, बल्कि मैं दिखा ही देता हूँ, वो ज़्यादा बेहतर है। मैंने आपको भेज दिया लिंक वैसे ना, अगर आप चेक करें तो आपको लिंक आ गया होगा। तो ये विंडोज़ के अंदर स्टेप बाय स्टेप इंस्टॉल करने का तरीका है। बेसिकली कुछ नहीं होता, तीन चार कमांड्स होती हैं, आपने उन, उनके थ्रू इंस्टॉल करना होता है। तो आप टर्मिनल में जाके आपके पास कोंडा एनाकोंडा प्रॉम्प्ट में जाने की जरूरत नहीं है, आपका ऑलरेडी एक टर्मिनल के अंदर भी बेस इन्वायरमेंट आ रहा होगा। आपने नया इन्वायरमेंट क्रिएट करना है वहां पे और उसके अंदर आपने फिर इंस्टॉल करना PyTorch और चैनल को PyTorch से ले लेना है, ठीक है। So this is the command which you have you have to use and then आप इसको एक्टिवेट करके फर्दर आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं and you you can use it later on then. So इसको चेक करने के लिए भी ये सारी चीजें यहाँ पे बताई गई हैं, ठीक है। बाकी सिंपल एक अगर आप कमांड लगाएं तो उसके थ्रू भी हो सकता है, आप चैट जीपीटी में भी लिख सकते हैं how to install this and it will show you in a minute. For example अक्सर औकात क्या होता है, यहाँ पे चैट का फंक्शन के मजा तब आता है कि अगर ये काम करे अब how to install PyTorch in Windows with GPU.
तो आप इस तरीके से यहाँ से भी निकाल सकते हैं इंस्टॉलेशन का पूरे के पूरी कमांड। तो ज़रूरी नहीं है आपने चैट जीपीटी में जाना है, आप यहाँ से पूरी की पूरी कमांड लें। कोंडा ने आपको बताना है कि नया एनवायरनमेंट बनाए, और बाय द वे ये 3.8 पाइथन के ऊपर चलेगा, तो आपको पहले क्रिएट करना पड़ेगा एनवायरनमेंट, फिर उसको आप एक्टिवेट करेंगे and then you will install these things and everything will be working fine then afterwards, ठीक है। और अगर आपने इसका चेक करना है तो जारी बात है ये क्यूडा की कमांड आ जाएगी आपके पास, देन यू कैन चेक जो भी मैंने यहाँ पे बैक एंड एमपीएस की लगाई है। So this is how you can install. Simply आप क्रिएट करें अपना एनवायरनमेंट। मैं यहाँ पे आपको इसकी कमांड सेंड कर रहा हूँ, आप उसको उठा के लगा लीजिएगा, सभी के पास इंस्टॉल हो जाएगा। इसके लिए एनवायरनमेंट बनाना इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि 3.8 पाइथन के ऊपर चलना है, अदरवाइज इट वोंट रन। ये मैंने आपको पूरी कमांड भेज दी है। अगर आप माम्बा यूज कर रहे हैं तो कोंडा को माम्बा के साथ आप चेंज कर सकते हैं। एंड देन मैं यहाँ पे भी उसको इंस्टॉलेशन के अंदर कोड के अंदर ही लिख देता हूँ ताकि आपको इजी हो जाए। ओके जी, तो इंस्टॉलेशन का तरीका ये आपके पास आ गया, आप इस तरीके से इसे यूटिलाइज कर सकते हैं, राइट जी। होपफुली आपके पास कमांड्स आ गई होंगे, आप इसको रन कर दें एक ही दफ़ा में, वो सारे का सारा आपके पास इंस्टॉल भी हो जाएगा और सेव भी हो जाएगा। अगर आपके पास क्यूडा नहीं है कोई मसला नहीं है, वो आपके पास सीपीयू के ऊपर भी रन कर पड़ेगा, it's it's not a big deal.
जी आपने इंस्टॉल कर लिया होगा होपफुली। यार अगर इंस्टॉल कर लिया तो प्लीज़ चैट में बता दिया करें, हूँ हाँ कर दिया करें कि हाँ नहीं किया इंस्टॉल कर लिया है, नहीं हो रहा, हमने नहीं करना, जाओ हम नहीं करते, कुछ तो बंदा लिखे ना। ठीक है, मीनवाइल आप इसे इंस्टॉल कर रहे हैं तो आपको एक छोटा सा इसका यूज केस बता देता हूँ and then we will proceed further. हमारे पास जब PyTorch इंस्टॉल हो जाती है then we have to do some kind of machine learning task using PyTorch and we can perform a lot of task, basic machine learning से लेके आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क और बाकी जितने भी न्यूरल नेटवर्क की चीज़ें वो सारा कुछ कर सकते हैं। जो टेंसरफ्लो में हम कर सकते थे वो यहाँ पे PyTorch के अंदर भी हम कर सकते हैं। ठीक है, so for that we can write for example import torch and I have to use this thing for code. Import torch, हमने यहाँ पे सिंपल लीनियर रिग्रेशन बेसिकली करनी है, ठीक है, या linear regression in torch using tips data set, just to show you कि ये कैसे काम करती है। फिर उसके बाद import torch dot optim as optim, we will see कि ये क्या क्या चीजें हैं and then we will work on that later on. And then import seaborn as SNS, seaborn as SNS. Seaborn क्यों किया आपको पता है, और ये बाय द वे मेरे पास लगता है मुझे इंस्टॉल नहीं है, I have to install this, तो pip install seaborn, इसके अंदर मेरे पास शायद नहीं है, yes it wasn't there, मतलब PyTorch वाले के अंदर नहीं थी, तो मैंने इसे इंस्टॉल कर लिया है। I will run this and confirm कि if it is running fine, and yes it is running fine. अब मैं क्या करूंगा, हम इसके अंदर अब डेटा सेट को लेके आते हैं, फिर न्यूरल बेसिकली PyTorch जो है ना ये एक अदर फ्रेमवर्क है neural networks बनाने का सिंपली, ठीक है, जैसे टेंसरफ्लो होता है। तो इसकी वेबसाइट पे जाएंगे, it has a lot of functionality using torch vision और कंप्यूटर विजन की लाइब्रेरीज वगैरह, बट मेन फंक्शन इसका ये न्यूरल नेटवर्क और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के तौर पे या deep learning के तौर पे ये यूज की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ tips is equal to S N S dot load data set और इसके अंदर हम लिख लेते हैं टिप्स, राइट। टिप्स का हमने डेटा लोड किया। अब हमने क्या करना है, डेटा को प्रिपेयर करना है। और PyTorch के अंदर प्रिपेयर करने के लिए you have to use some kind of tensors के अंदर डेटा को कन्वर्ट करना पड़ता है, ठीक है। Tensors क्या होते हैं, ये different kind of data structure होती है, जैसे आपके पास रोज, कॉलम्स और आप ये कह लें कि वन डायमेंशन का डेटा होता है, इसी तरह टू डायमेंशन का होता है, फिर tensors का डेटा होता है, and so on so forth. हम इसके बारे में ज़रूर बात करते हैं, पहले हम इसको कोड को देख लेते हैं कि ये कैसे काम करता है। एक्स इज इक्वल टू, बल्कि मैं यहाँ पे ना इसको कोड को यहाँ पे लिखता हूँ और आपको वहीं पे दिखाता हूँ कि इसको रीशेप कैसे करते हैं। ये एक्स है हमारे पास, एक्स क्या होगा, torch डॉट टेंसर टिप्स, और हमने टोटल बिल ले लिया एक्स पे, और वाई हमारा हो गया टिप, मतलब टोटल बिल और टिप का हम लीनियर रिग्रेशन बनाना चाह रहे हैं, सिंपल जो हम पहले काम करते हैं, ठीक है। तो इसकी हमने वैल्यूज ली हैं, ठीक है, यहां से भी वैल्यूज ले ली हैं, और उसका जो डेटा टाइप है यहां से भी data type torch dot float thirty two के अंदर ले लिया, व्यू उसको माइनस वन से लेके वन तक कर लिया, ठीक है। So this is what we did here. इसका क्या काम है, क्या फंक्शन है, अभी हम देखते हैं इसको। रीजन क्या है आपको समझ आ रही होगी कि हमने व्यू जो है माइनस वन से वन तक कर लिया इसका जो भी डेटा था यहाँ पे, और डेटा टाइप हमने यहाँ से लेके वैल्यूज को फ्लोट के अंदर कन्वर्ट कर दिया। और ये पूरे के पूरे डेटा सेट का जितना भी डेटा है इसको हमने torch डॉट टेंसर के नाम से हमने यूटिलाइज किया है। ये इसकी बिल्ट इन फंक्शनैलिटी होती है which actually detects a data set into different, uh, type of data. अगर मैं आपको यहाँ पे एक्स दिखाऊं तो वो ये इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। वाई दिखाऊं तो ये इस तरीके से आ जाता है, ठीक है। तो ये हमारे पास इसकी डायमेंशन आ गई है माइनस वन और प्लस वन की। नाउ वी विल सी कि ये किस तरीके से हमारे पास काम करता है। हम पहले करेंगे डिफाइन मॉडल, आपको भी पता है पहले डिफाइन करते हैं, फिर उस मॉडल को फिट करते हैं, फिर उस मॉडल को आगे हम प्रेडिक्शन पे लेके जाते हैं। मॉडल को हम क्या करेंगे, model is equal to simply ये होगा torch डॉट एन एन, ठीक है। एन एन किस चीज को जाहिर करता है, यू नो दैट, राइट। अब इसके आगे ये सारे का सारा कौन सी चीजें आ रही हैं, ये सारे के सारे आपके पास कन्वोल्यूशनल लेयर आ गई, ठीक है, ये डिफरेंट किस्म के आपके पास ऑलरेडी मॉडल की लेयर्स वगैरह पड़ी है न्यूरल नेटवर्क के अंदर, तो ये सारी की सारी लेयर्स आ रही हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एनएन के अंदर लीनियर को यूज किया है। लीनियर को यूज करने के बाद हम वन बाय वन की इसके अंदर, अ, जो आउटपुट और इनपुट की वैल्यू दे देते हैं। एक वैल्यू आउटपुट की है, एक वैल्यू इनपुट की है, इस वजह से हम इसको यहाँ पे मॉडल को लीनियर के अंदर रख लेते हैं। एंड हम फिर बाद में अपना डिफाइन करते हैं लॉस फंक्शन एंड साथ में ऑप्टिमाइजर। अच्छा, यहाँ पे हमारा लॉस फंक्शन क्या हो सकता है और ऑप्टिमाइजर क्या हो सकता है? जैसे एडम ऑप्टिमाइजर हम यूज करते थे, loss function mean square error हो सकता है। तो यहाँ पे लिखने का तरीका क्या होगा हमारा, हम यहाँ पे इसको बोलते हैं क्राइटेरियन इज इक्वल टू, इसको हम बोल देते हैं torch डॉट एन एन और इसके अंदर एम एस ई लॉस। ये हो गया हमारा बेसिकली एक आप कह सकते हैं लॉस फंक्शन। और हम अगर ऑप्टिमाइजर यहाँ पे लिखें, optimizer is equal to torch, बल्कि नहीं, ऑप्टिम हमने पहले से किया था। अच्छा, ये ऑप्टिम जो ऊपर किया था इस वजह से मैंने बोला था कि later on we will use and then I will show you this is an optimizer, right. तो लॉस एंड ऑप्टिमाइजर दोनों यहाँ पे हम यूज करते हैं because this is a kind of technique. तो हम स्टोकास्टिक ग्रेडियंट जो है डिसेंट उसको यूज करते हैं and then model dot parameters इसके हम रखते हैं यहाँ पे, and we will put a value of LR as well is equal to 0.01, right जी। हमने दो काम किए हैं, पहले अपना डेटा इंपोर्ट किया जो हम हर किसी मशीन लर्निंग के मॉडल में करते हैं, उसको एक्स और वाई में कन्वर्ट किया, डेटा को प्रिपेयर किया। जैसे हम साइकिट लर्न के अंदर स्केल करते थे, उसको कन्वर्ट करते थे या हम उसको नॉर्मलाइज करते थे। यहाँ पे हमने डेटा को प्री प्रोसेस किया या प्रिपेयर किया, यहाँ पे हमने मॉडल डिफाइन किया, यहाँ पे हमने अपना loss and optimizer function define किया। Now we have to train the model. Train model करने के लिए आप बेसिकली ईपॉक्स रन करते हैं कि कितनी दफा आपने ट्रेन करना है, तो ये आप पे डिपेंड करता है आपने कितनी दफा ट्रेन करना है, और इसके अंदर आप फॉर लूप यूज कर सकते हैं, something like this. For epochs in range 1000, optimizer dot zero gradient, output is equal to model into x. Loss आप क्राइटेरियन का बता देते हैं कि आउटपुट ये वाली और वाई हमारे पास है, लॉस बैकवर्ड देखो, ऑप्टिमाइज हर स्टेप पे करो, and then give us the best value in these 1000 epochs. Basically मैं इसको 100 पे रन करता हूँ। ये बेसिकली वही चीज है कि आपने लॉस दे दिया, ऑप्टिमाइजर दे दिया और उसको ऑलरेडी नॉन वाई की वैल्यू दे दी और 100 ईपॉक्स हमने दे दिए। एंड अगर हम इसको रन करते हैं, रन करने से पहले देख लेते हैं, हम यहाँ पे प्रिंट करके अपने पास फाइनल लॉस ले आते हैं।
Final loss this one comma, और यहाँ पे लॉस डॉट आइटम के नाम से फंक्शन यूज करेंगे and let's see final loss none. अगर हम इसको इस तरीके से करते हैं still none, now still none. ये बहुत मिनिमम लॉस आ रहा है, इस वजह से ये बिल्कुल नन हो रहा है। इसको हम यहाँ पे हंड्रेड करके देख लेते हैं, स्टिल द सेम थिंग। अच्छा, अब यहाँ पे हम स्टेप्स देखते हैं कि कौन-कौन से PyTorch के अंदर हमने यूज किए हैं। ये बिल्कुल सिंपल लीनियर रिग्रेशन का मॉडल है, आप साइकिट लर्न के थ्रू भी लगाएंगे आपको समझ आ जाएगी। हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया torch को, यहाँ पे हमने इंपोर्ट किया अपना ऑप्टिमाइजर, और यहाँ पे एस एन एस को, because we have to load the data set. अब यहाँ पे टिप्स को हमने डेटा को लिया एक्स वाई, क्योंकि लीनियर रिग्रेशन है, हमें एक्स भी एक होगा वाई भी एक होगा, तो हमने यहाँ पे बता दिया कि टोटल बिल हमारा टिप है और, अ, टोटल बिल जो है और हमारा टिप जो है, इसका दोनों का हमने लीनियर रिग्रेशन का मॉडल बनाना है कि एक के बढ़ने से दूसरे पे क्या असर होता है। फिर हमने न्यूरल नेटवर्क के अंदर से लीनियर लेयर निकाली और उसको वन बाय वन का कह दिया कि वन इनपुट है वन आउटपुट है, सिंपल, ठीक है, क्योंकि जारी बात है वन एक्स है और वन वाई है। And then we decided the loss function and optimizer function, और यहाँ पे इस तरीके से इसका मॉडल ट्रेन होता है। वी कैन रिमूव और add a lot of other things here as well, और उसके बाद एट द एंड हमारे पास कोई भी आप लॉस को चेक कर सकते हैं या मॉडल की भी समरी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसके अलावा आप और भी काम कर सकते हैं कि आप अपने फॉर लूप को या अपनी जितनी भी, अ, लीनियर रिग्रेशन के अलावा जितने भी मॉडल्स हैं उनकी डिफरेंट किस्म के आउटपुट ले लें। जैसे टेंसरफ्लो में हम पूरे का पूरा लॉस फंक्शन, वैलिडेशन और ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करके आगे चलते थे, we can do that as well. अब इसमें और टेंसरफ्लो में क्या फ़र्क है? सिंपल इज दैट कि टेंसरफ्लो के अंदर हम केरास से लेयर्स वगैरह इंपोर्ट करके एक ही दफ़ा में तीन लेयर्स बना के चार लेयर बना के न्यूरल नेटवर्क ले आते हैं। काम इसमें भी वही हो रहा है, लेकिन यहाँ पे हर ईपॉक का फॉर लूप लगा देते हैं कि मेरे इतने ईपॉक्स रखो और इस मॉडल को बार बार उन पे चलाओ, जहां पे वैल्यू अच्छी आती है वो हमें दे दो। लेयर्स आप पहले डिफाइन कर लेते हैं, यहाँ पे ये पहली लेयर है torch एन एन, अगर एक से ज्यादा लेयर्स होंगे then we can add multiple layers as well. तो ये हमारे पास इस तरीके से बेसिक सा इसका स्ट्रक्चर बन जाता है PyTorch का। बाय द वे ये इतना आसान नहीं है PyTorch की लाइब्रेरी, जैसे टेंसरफ्लो की लाइब्रेरी हमने पढ़ी है, उसकी रीजन ये है कि this is use for most of the task are use for computer vision analysis, या ये बेसिकली जो रिसर्चर्स हैं जो मॉडल को ऑप्टिमाइज बहुत ज्यादा ट्वीक करके जानते हैं, they can they use this kind of libraries as well. ये मैं कोड आपको भेज रहा हूँ। अब थोड़ा सा काम आपने ये करना है, इसको कमेंट करना है खुद से।
खुद से इसको कमेंट कीजिएगा और कुछ टेक्निक्स हैं, टेक्निकल चीजें इसमें कि यहाँ पे हमने टेंसर क्यों यूज किया, ठीक है, और सेकेंडली ये व्यू का क्या मतलब है। And then the another thing is यहाँ पे हमारे पास फॉर लूप का क्या मकसद है। ये इपॉक्स तो हमें समझ आ गई कि हर इपॉक पे चलना है, ये हमें मॉडल की भी समझ आ गई कि यहाँ पे मॉडल है, ये लॉस है, ये हमने बैकवर्ड बुलाया लॉस, और ये हमारा ऑप्टिमाइजर का स्टेप है, यहाँ पे समझ आ गई। ये जीरो ग्रेडियंट क्या है, ऑप्टिमाइजर डॉट जीरो ग्रेड, ठीक है। तो इसको जरा आप कमेंट करें, चेक करें कि आपके पास कौन कौन से ऑप्शंस आ रहे हैं। जी प्लीज करेंगे इसे जरा आप। मीनवाइल आप इसको कमेंट कर रहे हैं तो आ, कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ PyTorch और टेंसरफ्लो के बारे में। टेंसरफ्लो, ये अभी आजम भाई का क्वेश्चन भी आया था by the way, I was writing the code at that time. जो टेंसरफ्लो है वो गूगल की तरफ से बनी हुई है। आप में से किसी को पता है PyTorch किसकी बनी है, ये मतलब इसको कौन मेंटेन कर रहा है PyTorch को? <clears throat> फेसबुक। अच्छा मुझे आप ये बताएं कि अगर आपको टेंसरफ्लो आती है और PyTorch नहीं आती, क्या आपका गुजारा हो जाएगा? आपको क्या लगता है? TensorFlow is much better than PyTorch in terms of functionality, in terms of integration to the bigger projects, in terms of lightweight, in terms of better performance, in terms of, I mean, ये लोग कहते हैं कि सीखना मुश्किल है टेंसरफ्लो को, लेकिन ऑब्वियसली हमने अच्छा खासा काम किया उस पर पहले, तो हमें आती है टेंसरफ्लो। अब कब हमें यूज करनी चाहिए और, और कौन यूज करता है PyTorch? जाहिर बात है टेस्ट पे डिपेंड करता है। ये डायनामिक लाइब्रेरी है, इजी टू लर्न है PyTorch। अगर हम PyTorch पे उतना टाइम लगाते हैं जितना हमने टेंसरफ्लो पे लगाया, तो हम ये भी उतनी ही सीख जाते हैं क्योंकि हमें बेसिक्स पता है। तो ये आप पे डिपेंड करता है, आप टेंसरफ्लो सीख लें या PyTorch सीख लें, दोनों सीखने की जरूरत नहीं है। If you know how to construct a neural network, that is much better than using a kind of workflow. अक्सर औकात आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो जब एडवर्टीजमेंट देते हैं अपनी जॉब की, they wrote which workflow do you know या which kind of library do you use for deep learning network, either TensorFlow या PyTorch। तो अब उसको आपको पता होता है कि या तो टेंसरफ्लो चल रही है या PyTorch चल रही है। सेकेंडरी रिसर्च में ज़्यादा यूज होती है PyTorch, और जो प्रोडक्शन के अंदर है वो ज़्यादातर यूज होती है टेंसरफ्लो। रीज़न क्या है? टेंसरफ्लो बहुत देर से एग्जिस्ट करती है केरास की वजह से, क्योंकि केरास की I P A, A P I उसके अंदर यूज होती है। इसकी बहुत बड़ी कम्युनिटी ऑलरेडी बिल्ट हुई पड़ी है। PyTorch की कम्युनिटी थोड़ी सी छोटी है। आप देखेंगे टेंसरफ्लो के ऊपर आपको बेबहा आर्टिकल्स मिल जाएंगे, PyTorch पे थोड़े कम मिलेंगे। लर्निंग कर्व का मैंने आपको बता दिया, परफॉर्मेंस वाइज दोनों सेम है, कोई इतना कोई बहुत ज़मीन आसमान का फर्क नहीं है। जाहिर बात है दोनों कंपनियां जो है एक दूसरे के साथ कंपटीशन में चल रही हैं। On the other side TensorFlow के ट्यूटोरियल ज़्यादा मिल जाते हैं, टेंसरफ्लो की डॉक्यूमेंटेशन अच्छी है, टेंसरफ्लो की एग्जांपल्स अच्छी हैं, टेंसरफ्लो का जो गूगल के साथ इंटीग्रेशन है वो अच्छी है। इवन दो अगर आप क्लाउड कंप्यूटर के अंदर टेंसरफ्लो को यूज़ करते हैं, you can have cloud computer जिनके साथ ऑलरेडी टेंसरफ्लो इंस्टॉल्ड आपको मिल जाती है विद एनवीडिया कूडा कोर्स या कूडा एन एन के नाम से। And the other thing is, दूसरी लाइब्रेरीज की अगर बात की जाए तो उनके साथ भी इंटीग्रेशन जो है वो टेंसरफ्लो की अच्छी है। खासतौर पे एम एल ओप्स की अगर बात की जाए जो बेसिकली प्रोडक्शंस के अंदर यूज होता है, जब आप अपने एक ऐप को स्केल अप करते हैं उस वक्त ज़्यादातर प्रेफर किया जाता है टेंसरफ्लो को। PyTorch जो है वो बेसिक एनालिसिस के लिए यूज की जाती है। लेकिन अगर आपके पास PyTorch का नॉलेज है तो इट्स फाइन, मतलब कोई ये कोई गलत बात नहीं है, जारी बात है। अगर आपको urdu की किताब आपने एक पढ़ लिया और एक और urdu की किताब आ गई अल्फ़बे वाली, चीज़ें वही रहती हैं, सिर्फ कलर चेंज होते हैं। हो सकता है वो दूसरी साइड से शुरू हो रही हो, मतलब किसी ने ऐसे बना दी हो कि आपके पास उल्टी पकड़ाई हो किताब, ठीक है। So this doesn't matter at the end, if you know how to construct this app, that's that's enough. अच्छा, एक और तरीका अगर आपको बता दे तो कल जब उसामा भाई काम कर रहे थे इस पर, उस वक्त भी मैं आपको कह रहा था कि यहाँ पे भी आप इसको लिख सकते हैं कमेंट द कोड।
मेरे ख्याल से अक्सर औकात ये यहाँ पे भी काम कर जाता है, लेकिन आजकल मेरे साथ ये गिटहब का पता नहीं कोई नाराजगी चल रही है, समझ से बाहर है। Now it's working fine. ये देखिए मैंने छोटी सी एक कमांड दी है एंड एवरीथिंग इज देयर, ठीक है। So you can utilize the power like this as well. यहाँ से गायब हो गया मेरा गिटहब, गिटहब कोपायलट, समझ गया क्या इशू। खैर बाय द वे अभी आपको एक छोटा सा टास्क मैं देता हूँ। ये ऑब्वियसली आपको पता चल गया होगा कि क्या चीज़ें हैं, लॉस कहाँ से आता है, बैकवर्ड पास कहाँ से जाता है, प्रोपेगेशन का तो आपको पता है ना। एक आप मॉडल ट्रेन करते हैं फिर बैकवर्ड जाता है लॉस उसका, फिर ऑप्टिमाइज होता है। तो ये पूरी की पूरी स्ट्रक्चर वैसे दी हुई है। आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आप एक छोटा सा एल्गोरिथम डिजाइन करें आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क का, जिसके अंदर आप क्लासिफिकेशन का एक एल्गोरिथम बनाएं, बाइनरी क्लासिफिकेशन का, यूजिंग PyTorch. बाइनरी क्लासिफिकेशन इसी के अंदर ही टिप्स की कर लें या किसी भी डेटा सेट की, छोटे डेटा सेट की आप करें binary classification artificial neural network को यूज करते हुए इन PyTorch. तो एक छोटी सी एग्जांपल अगर आप करेंगे तो आपको ये आसान हो जाएगा and then you can utilize it in future. यहाँ पे अपनी स्क्रीन को स्टॉप करता हूँ एंड इसको करके देखें अभी, and then we are coming back in the next lecture.